आरसीबी के मुखिया का तूफ़ान विराट कोहली के साथ टेंशन में आ गए थे गिल। खुशी से झूम रही थी अनुष्का शर्मा, पत्नी को देखकर पहले ही बॉल पर जड़ दिया कोहली ने छक्का। चढ़ते छान बवंडर जैसा हो गया मैच। आखिर तक लड़ते रहे गुजरात के खिलाड़ी, रोचक हो गया मैच, टूट गया था अनुष्का शर्मा का दिल। गिल के एक गेंदबाज ने विराट कोहली की पूरी सेना को समेट दिया। वर्ल्ड कप से पहले लौट रहा दिग्गजों का फॉर्म। सिराज की तूफानी गेंदबाजी, नूर अहमद का तांडव, प्रिंस का घटिया खेल, तेरह छक्के, पैंतीस चौके हिल गया स्टेडियम। इक्का दुक्का से ज़्यादा चौके छक्कों की हो रही थी बारिश। अगर ऐसा ना हुआ होता तो आज भी हार जाती आरसीबी। आज विराट कोहली गुस्से से तमतमाए हुए थे। आज विराट का जोश देखने लायक था। फील्डिंग से लेकर बैटिंग तक विराट कोहली बेहद अग्रेसिव दिखाई दे रहे थे। वजह थी अनुष्का शर्मा। दूसरी बार मां बनी अनुष्का शर्मा पहली बार आईपीएल 2024 के मैच का लुत्फ उठाने के लिए स्टेडियम पहुँची थी। मैदान पर लगे सारे कैमरे अनुष्का शर्मा के रिएक्शन को कैद कर रहे थे। जैसे जैसे विराट कोहली अग्रेसिव हो रहे थे वैसे वैसे उनका रिएक्शन वायरल हो रहा था। फील्डिंग के दौरान अनुष्का और विराट ने एक दूसरे को जमकर फ्लाइंग किस दी। लक्ष्य का पीछा करने उतरी आरसीबी शुरुआत में तूफानी बल्लेबाजी कर रही थी। कप्तान के आउट होने के बाद सारे खिलाड़ी नंबर लगाकर पवेलियन वापस जा रहे थे। तभी आ गया विराट कोहली का भी नंबर, जिसकी वजह से अनुष्का शर्मा का दिल टूट गया। मुस्कुराते हुए चेहरे पर मायूसी छा गई। फिंगर क्रॉस करके बैठी अनुष्का बस यही दुआ कर रही थी कि किसी तरह मेरी और विराट की इज़्ज़त बच जाए, क्योंकि अनुष्का शर्मा का यह पहला मैच था जो अपनी टीम को सपोर्ट करने पहुँची थी। मैच में क्या कुछ हुआ अब इसको जान लेते हैं। फाफ डुप्लेसिस और विराट कोहली की तूफानी बल्लेबाजी से रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने गुजरात टाइटंस को अपने घर में चार विकेट से पीट दिया। मैच में आरसीबी ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करते हुए गुजरात की पारी को 19.3 ओवर में एक रन पर समेट दिया था। इसके बाद लक्ष्य का पीछा करने उतरी आरसीबी के लिए फाफ डुप्लेसिस और विराट कोहली ने मिलकर धूम मचा दी। फाफ डुप्लेसिस ने तेईस गेंदों में दस चौके और तीन छक्कों के साथ चौसठ रन की धुआंधार पारी खेली। इसी दौरान उन्होंने सिर्फ़ अट्ठारह गेंदों में अपनी फिफ्टी पूरी कर ली। सिर्फ़ फाफ डुप्लेसिस ही नहीं, विराट कोहली ने भी बल्ले से खूब धमाल मचाया। कोहली ने सत्ताईस गेंदों में बयालीस रन की पारी खेली। हालाँकि फाफ के आउट होने के बाद आरसीबी की पारी पावर प्ले में लड़खड़ा गई, लेकिन दिनेश कार्तिक ने एक बार फिर से फिनिशर की भूमिका निभाते हुए आरसीबी को जीत दिलाकर वापस लौटे। गुजरात के खिलाफ इस मुकाबले में आरसीबी की टीम ने तूफानी अंदाज में बैटिंग करते हुए पहले छह ओवर में बयानवे रन बना लिए थे। इस दौरान टीम ने सिर्फ़ एक विकेट गंवाया। फाफ डुप्लेसिस के आउट होने के बाद Will Jacks बल्लेबाजी के लिए उतरे थे। पहले विकेट के लिए आरसीबी की रनगति पर थोड़ा सा ब्रेक लग गया। इसके साथ साथ टीम ने निन्यानवे के स्कोर पर Will Jacks का विकेट गंवा दिया। दो विकेट के बाद तो गुजरात के गेंदबाज मानो अपने पूरे फॉर्म में लौट आए। जोशुआ लिटिल और नूर अहमद ने मिलकर मैच को रोमांचक बना दिया। पावर प्ले के बाद गुजरात की टीम ने छह विकेट झटक कर आरसीबी को मुश्किल में डाल दिया। फाफ डुप्लेसिस के आउट होने के बाद आरसीबी के चार बल्लेबाज मिलकर सिर्फ़ आठ रन ही बना पाए। लगातार गिर रहे विकेटों के बीच गुजरात के लिए वापसी का एक बेहतरीन मौका बन चुका था, लेकिन दिनेश कार्तिक ने मोर्चा संभालने का काम किया और उन्होंने आखिर तक बैटिंग करते हुए टीम को जीत दिलाई। कार्तिक बारह गेंदों में इक्कीस रन बनाकर नाबाद रहे। अपनी पारी में कार्तिक ने कुल तीन चौके भी लगाए।
इसके अलावा स्वप्निल सिंह ने भी नौ गेंदों में पंद्रह रन बनाए। आरसीबी के लिए लक्ष्य का पीछा करते हुए फाफ डुप्लेसिस और विराट कोहली ने जिस तरह से शुरुआत की थी, उससे ऐसा लग रहा था कि टीम एक बड़ी जीत हासिल करेगी। लेकिन जैसे ही आरसीबी का पहला विकेट गिरा, उसके बाद गुजरात के तेज गेंदबाज जोशुआ लिटिल ने अपना कहर बरपाना शुरू कर दिया। लिटिल ने दो ओवर में बत्तीस रन देकर चार विकेट अपने नाम किए। जोशुआ लिटिल को साथ मिला नूर अहमद का, जिन्होंने दो विकेट हासिल किए। इस दौरान इन दोनों को अगर गुजरात के अन्य गेंदबाजों का साथ मिलता तो शायद टीम एक सौ सैंतालीस रन का बचाव करते हुए एक बड़ा उलटफेर कर सकती थी।